Hello children, good morning. Today I am going to teach you assignment of Hindi. So let's begin. Question number one. भी वन में आपको दिया है कोष्टक में से उचित शब्द चुनकर खाली जगह में लिखिए। कोष्टक में से उचित शब्द चुनकर खाली जगह में लिखिए। भी कोष्टक में आपको शब्द दिए हैं, उसमें पहले है हलवाई हलवाई, मनुष्य, शीर, अशोक चक्र, पतंग, पढ़ाई, कोकिला, आपको बताया है तीन, सुनार, पत्तों, टोकरी, घूमना, लोहार, पैरों, पटाखे, सफ़ेद, केला, अश्विन और शान। अभी आपको ये वर्ड्स दिए हैं और खाली जगह में भरने हैं, आपको फिलअप करना है। अभी वन नंबर में आपको बताया हुआ है ये खाली जगह में गोपाल को हर साल इनाम मिलता है, मिलते हैं। तो किसमें मिलते हैं वो बताना है। पढ़ाई में मिलते हैं, गोपाल को इनाम पढ़ाई में मिलते हैं। तो पढ़ाई में गोपाल को हर साल इनाम मिलते हैं। पढ़ाई में गोपाल को हर साल इनाम मिलते हैं। टू नंबर, दीपावली। दीपावली पर बच्चे खाली जगह फोड़ते हैं। तो दीपावली पर बच्चे क्या फोड़ते हैं? पटाखे। पटाखे फोड़ते हैं। तो दीपावली दीपावली पर बच्चे पटाखे फोड़ते हैं।
अभी थ्री नंबर्स में आपको दिया है, दीपावली हर साल खाली जगह मास में आती है। तो दीपावली हर साल अश्विन मास में आती है, अश्विन अश्विन मास में आती है या अक्टूबर के नवंबर के बीच में होती है अश्विन मास। दिवाली हर साल अश्विन मास में आती है। फोर नंबर, कोयल खाली जगह में छिपकर बैठती है। तो कोयल कहाँ पे छिप के बैठती है? पत्तों के अंदर। पत्ते होते हैं उसके अंदर वो बैठती है छिपकर। तो कोयल पत्तों में छिपकर बैठती है। फाइव नंबर, कोयल को खाली जगह भी कहते हैं। कोयल का दूसरा नाम क्या है आपको मालूम है कि कोयल को क्या कहते हैं दूसरे हम? तो कोयल को कोकिल भी कहते हैं। कोकिला, कोकिला नाम है उसका। कोयल को कोकिला भी कहते हैं। सिक्स नंबर, हमारे राष्ट्रध्वज में काली जगह रंग है। अभी अपने राष्ट्रध्वज में कितने कलर का रंग होता है? तीन कलर के। कितना? तीन। तो हमारे राष्ट्रध्वज में तीन रंग है। सेवन नंबर, तिरंगे झंडे के बीच में खाली जगह रंग है। अभी झंडे के बीच में आपको मालूम है सबसे बीच में कौन सा कलर है? मिडल में तो सफेद है। क्या है? सफेद कलर है। तिरंगे झंडे के बीच में सफेद रंग है। सफेद कलर का कलर रंग होता है उसके अंदर। एट नंबर, तिरंगा हमारे देश की शान है। शान है, हमारे देश की शान है तिरंगा है वो। तो तिरंगा हमारे देश की शान है। नाइन नंबर, हमारे राष्ट्रध्वज के सफेद रंग में, रंग के बीच में खाली जगह है। अभी आपने राष्ट्रध्वज देखा है, कलर कलर यानी बीच में कलर कलर यानी सफेद कलर है, तो उसके बीच में क्या होता है? तो अशोक चक्र होता है। क्या होता है? अशोक चक्र। तो हमारे राष्ट्रध्वज के सफेद रंग के बीच में अशोक चक्र है। सफेद रंग के बीच में क्या होता है? अशोक चक्र है।
टेन नंबर, सोनू को खाली जगह बहुत पसंद था। क्या पसंद था सोनू को? केला। सोनू को केला बहुत पसंद था। अभी सोनू एक लड़का है और उसको केला खाना बहुत पसंद है, तो सोनू को केला बहुत पसंद था। इलेवन नंबर, छिलके हमारे खाली जगह में ही डालने चाहिए। छिलके कहाँ पे डालने चाहिए? टोकरी में। तो छिलके हमारे हमेशा टोकरी में ही डालने चाहिए। छिलके हमेशा कहाँ डालने चाहिए? तो टोकरी में। छिलके हमेशा टोकरी में ही डालने चाहिए। छिलके हमेशा टोकरी में ही डालने चाहिए। ट्वेल्व नंबर, सोनू ने जमीन पर गिरती हुई एक खाली जगह देखी। तो पतंग देखी। क्या देखी? पतंग। सोनू ने जमीन पर गिरती हुई एक पतंग देखी। थर्टीन नंबर, टोपी खाली जगह पर पहनी जाती है। टोपी कहाँ पे पहनते हैं? अपने सिर पर पहनते हैं। कहाँ पे पहनते हैं? सिर पर। तो टोपी सिर पर पहनी जाती है। चौदह नंबर, जूते खाली जगह में पहने जाते हैं। जूतों को हम कहाँ पहनते हैं? पैरों में। जूते कहाँ पे पहनते हैं? पैरों में। तो जूते पैरों में पहने जाते हैं। जूते पैरों में पहने जाते हैं। फिफ्टीन नंबर, टोपी और जूते खाली जगह की सेवा करते हैं। टोपी और जूते खाली जगह की सेवा करते हैं तो मनुष्य की। टोपी और जूते मनुष्य की सेवा करते हैं। क्या करते हैं? मनुष्य की सेवा। जैसे धूप से धूप होती है और बाहर निकलो तो टोपी पहन के निकलते हैं और अपने पैरों को जूते होते हैं वो कंकड़ मिट्टी कादो सबसे बचाते हैं, कांच से सबसे बचाते हैं। तो वो मनुष्य की सेवा करते हैं। सिक्सटीन नंबर, लोहे की चीजें बनाता है। अभी लोहे की चीजें कौन बनाएगा? लोहार। जो लोहार होता है वो लोहे की चीज बनाता है। तो लोहार लोहे की चीजें बनाता है।
लोहार लोहे की चीजें बनाता है। सत्रह नंबर दिया है, तरह तरह की मिठाइयाँ बनाता है। तरह तरह यानी अलग अलग टाइप की मिठाई बनाता है, तो वो कौन है? तरह तरह की मिठाइयाँ बनाता है तो हलवाई। हलवाई तरह तरह की मिठाइयाँ बनाता है। एटीन खाली जगह सोने चांदी के गहने बनाता है। सोने चांदी के गहने कौन बनाता है? सुनार। जो सोनी होता है वही सुनार। सुनार सोने चांदी के गहने बनाता है। उन्नीस, साइकिल पर बैठकर खाली जगह मुझे बहुत पसंद है। तो क्या पसंद है साइकिल पर बैठकर? घूमना। तो साइकिल पर बैठकर घूमना मुझे बहुत पसंद है। साइकिल पर बैठकर घूमना मुझे बहुत पसंद है। वन नंबर, अच्छी आदत के सामने राइट। जो अच्छी आदत है उसके सामने क्या करना है? राइट। और बुरी आदत के सामने रॉन्ग का चिन्ह कीजिए। अच्छी आदत के सामने राइट का और बुरी आदत के सामने रॉन्ग का चिन्ह कीजिए। अभी आपको राइट रॉन्ग दिए, उसमें जो अच्छी आदत है उसमें राइट करेंगे और जो बुरी आदत है उसमें रॉन्ग करेंगे। अभी वन नंबर आपको दिया है वन नंबर, हमेशा बड़ों की इज्जत करना। हमेशा बड़ों की इज्जत करना वो है राइट है। हाँ, अच्छी आदत है तो राइट आएगा। कौन सी आदत है? अच्छी, तो राइट। टू नंबर, फलों के छिलके इधर उधर फेंकना बुरी आदत है तो रॉन्ग है। फलों के छिलके इधर उधर फेंकना बुरी आदत है तो रॉन्ग आएगा। थ्री नंबर, पानी बर्बाद करना। पानी बर्बाद करना वो बुरी आदत है तो रॉन्ग। पानी बर्बाद करना बुरी आदत है तो रॉन्ग करेंगे उसमें। फोर नंबर में इधर दिया है आपको, छिलके हमेशा टोकरी में ही डालना। छिलके हमेशा टोकरी में ही डालना वो अच्छी आदत है तो राइट करेंगे। छिलके हमेशा टोकरी में डालना अच्छी आदत है तो राइट करेंगे।
फाइव नंबर, घर तथा आँगन को साफ सुथरा रखना। घर तथा आँगन को साफ सुथरा रखना अच्छी आदत है तो राइट। राइट आ गया उसमें। छः नंबर, दिन भर दूरदर्शन देखना। दिन भर दूरदर्शन देखना यानी पूरे दिन टीवी देखते रहना, तो ग बुरी आदत है तो रॉन्ग आएगा। बुरी आदत है तो रॉन्ग। सेवन नंबर, सुबह जल्दी उठना। सुबह को जल्दी उठना वो अच्छी आदत है तो राइट आएगा। सुबह जल्दी उठना अच्छी आदत है तो राइट। एट नंबर, प्रतिदिन कई बार चाय पीना यानी रोज के कई बार चाय पीना तो वो बुरी आदत है तो रॉन्ग आएगा। प्रतिदिन कई बार चाय पीना रॉन्ग। नाइन नंबर, प्रतिदिन दांत साफ करना यानी रोज अपने दांत साफ करना तो अच्छी आदत है राइट। प्रतिदिन दांत साफ करना राइट। टेन नंबर, हर रोज शिष्टाचार का पालन करना राइट। शिष्टाचार का पालन करना हर रोज वो अच्छी आदत है तो राइट आएगा। हमेशा बड़ों की इज्जत करना राइट। टू नंबर, फलों के छिलके इधर उधर फेंकना रॉन्ग। थ्री, पानी बर्बाद करना रॉन्ग। फोर, छिलके हमेशा टोकरी में ही डालना राइट। घर तथा आँगन को साफ सुथरा रखना राइट। सिक्स नंबर, दिन भर दूरदर्शन देखना रॉन्ग। सुबह जल्दी उठना राइट।
प्रतिदिन कई बार चाय पीना। रॉन्ग। नाइन प्रतिदिन दांत साफ करना, यानी रोज अपने दांतों को साफ करना। राइट। टेन हर रोज शिष्टाचार का पालन करना। राइट। अभी व्यंजन हिंदी में लिखिए। व्यंजन को किसके लिखना है? हिंदी में। ये व्यंजन आपको दिए है क के ए क, तो इसमें हिंदी लिखना है। क है तो उसमें क हिंदी लिखेंगे, क के ए क। इसमें दिया है के एच ए ख, के एच ए क्या है? ख, तो इसमें हम हिंदी लिखेंगे। जी ए जी ए ग, जी ए ग। Four number C H A च, सी एच ए च, जे ए ज, जे ए ज, एन ए न, एन ए न, एच ए ह, एच ए ह, एस एच ए श, एस एच ए स। नाइन नंबर में दिया है जी एच ए ग, जी एच ए ग। Ten number C double H A छ, सी डबल एच ए छ। इलेवन नंबर पी ए प, पी ए प। ट्वेल्व नंबर आर ए र, आर ए र। थर्टीन नंबर जी एन ए ज्ञ, जी एन ए ज्ञ। फोर्टीन नंबर बी ए ब, बी ए ब। फिफ्टीन नंबर एफ ए फ, एफ ए फ। टी ए ट, टी ए ट। ऐसे क ख ग च ज न, ह, श, ग, छ, प, र, ञ, ब, फ और ट। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। अभी आपको नीचे प्रश्न दिए हैं, उसके उत्तर लिखने हैं आपको। बी वन नंबर में दिया है, गोपाल किसमें बहुत कुशल है? गोपाल किसमें बहुत कुशल है? गोपाल कैच लेने में बहुत कुशल है। कैच यानी जो गेंद वो लोग खेलते हैं उसमें वो कैच पकड़ने में बहुत कुशल है, खुश होता है वो। टू, त्योहारों की रानी किसको कहते हैं? त्योहारों की रानी किसको कहते हैं? दीपावली त्योहारों की रानी है। दीपावली को त्योहारों की रानी कहते हैं। दीपावली त्योहारों की रानी है। थ्री नंबर, दीपावली के दिन लोग कैसे कपड़े पहनते हैं? दीपावली के दिन लोग कैसे कपड़े पहनते हैं? तो दीपावली के दिन लोग नए कपड़े पहनते हैं। कैसे कपड़े पहनते हैं? नए। दीपावली के दिन लोग नए कपड़े पहनते हैं। फोर नंबर, कोयल की बोली कैसी होती है? कोयल कैसे बोलता है उसके बारे में बताया है। कोयल की बोली कैसी होती है? कोयल की बोली मीठी और सुरीली होती है। कोयल की बोली मीठी और सुरीली होती है।
कोयल के दो और नाम बताओ। कोयल के और दो नाम बताने हैं। ये उसके दो नाम कौन से हैं कोयल के? कोयल के दो और नाम बताओ। तो कोयल के दो नाम हैं पिक और कोकिला। कोयल के दो नाम पिक और कोकिला है। क्या है? पिक और कोकिला। कोयल के दो नाम पिक और कोकिला है। सिक्स नंबर, भेड़िया अपने आप को कैसा समझता था? भेड़िया है वो अपने आप को कैसा समझता था? भेड़िया अपने आप को बहुत सुंदर समझता था। बहुत खूबसूरत है वैसा वो समझता था। भेड़िया अपने आप को बहुत सुंदर समझता था। सेवन, गाय का नाम क्या है? गाय का नाम क्या है? तो गाय का नाम गौरी है। गाय का नाम गौरी है। लालू किसका नाम है? लालू किसका नाम है? लालू बछड़ा का नाम है। लालू बछड़ा का नाम है। यानी मक्खी किससे दूर भागती है? मक्खी किससे दूर भागती है? तो मक्खी सफाई से दूर भागती है। मक्खी सफाई से दूर भागती है। सोनू की क्या आदत थी? सोनू की क्या आदत थी? तो सोनू को केला खाकर छिलका इधर उधर फेंकने की आदत थी। सोनू को केला खाकर छिलका इधर उधर फेंकने की आदत थी। डाकिया कहाँ काम करता है? डाकिया कहाँ काम करता है? तो डाकिया डाकघर में काम करता है। डाकिया डाकघर में काम करता है। वह टोपी जूते को छोटा क्यों कहती है? टोपी जूते को छोटा क्यों कहती है? तो जूता पैरों में रहता है, इसीलिए वह उसे छोटा कहती है। जूता पैरों में रहता है, इसीलिए वह उसे छोटा कहती है। थर्टीन, रोमिल को साइकिल किसने दी थी? रोमिल को साइकिल किसने दी थी? रोमिल को साइकिल पिताजी ने दी थी। किसने दी थी? पिताजी ने।
रोमिल को साइकिल पिताजी ने दी थी। फोर्टीन। रोमिल ने साइकिल का क्या नाम रखा है? तो रोमिल ने साइकिल का नाम पवन परी रखा है। रोमिल ने साइकिल का नाम पवन परी रखा है। गाय रोज कितना दूध देती है? गाय रोज कितना दूध देती है? गाय रोज छः सात लीटर दूध देती है। गाय रोज छः सात लीटर दूध देती है। समझ गए? ओके। अंडरस्टूड।